Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel NYA CAREER में। दोस्तों, यदि आपको भी pm kisan में ekyc करते वक्त ये प्रॉब्लम आती है, ekyc authentication is failed, तो यहाँ पर दोस्तों यदि आपके साथ ये समस्या बनी है तो हमारे इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, यदि आपको भी जानना है ekyc authentication is failed का सोल्यूशन, तो हमारी इस वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देर की वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, यदि आपने हमारी इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा, ताकि हमारे द्वारा डाली गई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इसका सॉल्यूशन बताऊं उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि हमें ये प्रॉब्लम कब आ रही है और क्यों आ रही है। तो चलिए दोस्तों, हमने इस पर जब रिसर्च किया तो हमें इसके इस प्रॉब्लम के दो ही कारण नज़र आए हैं। यहाँ पर दोस्तों दोनों कारण आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। यदि आपको लगता है कि इन दो कारण के अलावा भी कोई तीसरा कारण आपके साथ हुआ है तो वो आप हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ताकि हम उसके ऊपर रिसर्च कर सकें। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहला कारण ये आया है कि यदि हम जब ekyc करते हैं तो एक से ज़्यादा बार ट्राई कर देते हैं लगातार ही सर्वर डाउन होने की वजह से, उसके बाद जो है हमारे पास तीन चार बार लगातार ओटीपी आ जाता है और हम सही ओटीपी नहीं डाल पाते हैं, तो यहाँ पे जो है ekyc authentication is failed लिखा हुआ आ जाता है। सबसे पहला कारण ये आया है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों दूसरा कारण ये आया है कि जब हम ekyc करते हैं तो pm kisan का सर्वर यदि बहुत ज़्यादा डाउन होता है दोस्तों, तो 10 मिनट से ज़्यादा का समय जब लग जाता है ओटीपी आने में ही, तो वहाँ पर हमें ये सेकंड बार में ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे ये दो कारण हमें रिसर्च में पता चले हैं। तो यहाँ पे दोस्तों यदि आपके साथ भी इन्हीं दो प्रॉब्लम में से किसी एक प्रॉब्लम का सामना आपको करना पड़ रहा है तो यहाँ पे इस वीडियो में मैं आपको इसी का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो है यदि आप pm kisan में ekyc करने जाते हैं तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको दोस्तों उस टाइम अपनी ekyc करनी है जब सर्वर थोड़ा अच्छा चल रहा हो, यानी कि दोस्तों सुबह या शाम के टाइम में आप ट्राई करिएगा। जब सर्वर एकदम बढ़िया चलेगा दोस्तों, ओटीपी तुरंत आना जाना स्टार्ट कर देगा, तो उस समय यदि आपको आधार ऑथेंटिकेशन फेल वाली प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अभी तक हमारे पास ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई कि तुरंत ओटीपी आया है और उसमें हमने ekyc किया तो हमें इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है इसका सामना तभी करना पड़ा है जब हम दिन में 12 से 3 बजे के बीच में जब हम ekyc कर रहे हैं तो हमें इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। बाकी दोस्तों सुबह 10 बजे से पहले और शाम को 4 या 6 बजे के आसपास में जब भी हम ekyc करते हैं तो ekyc सक्सेसफुली डन हो जाती है।
तो दोस्तों
दोस्तों इसका आप सॉल्यूशन बता देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों यदि आपको इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है तो इसके सॉल्यूशन के लिए दोस्तों जब आपको ये प्रॉब्लम आए तो यहाँ पर जो है कुछ सेकेंड कुछ देर के लिए वेबसाइट को छोड़ देना है। यहाँ पे आपको 15 मिनट तक वेट कर लेना है। 15 मिनट बाद दोबारा ekyc करना है। जब आप दोबारा 15 मिनट बाद ekyc करेंगे तो आपकी ekyc सक्सेसफुली हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हमारे साथ जब ये प्रॉब्लम आई थी हमने यहाँ पे आधे आधे घंटे का गैप दिया था उसी नंबर पे ekyc करने में। आप अदर नंबर का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उस सेम नंबर पर यदि आप ekyc करने जाएंगे तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो हमने भी इसी प्रकार से इसको सॉल्व किया है, आप भी इसी प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसी लगी आप हमें बताना मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ।